नमस्कार, आज का दिन मेरे लिए अपुर्णिय ख्षती और असहनिय पीड़ा का दिन है। मेरे गनिष्ठ मित्र और जपान के पूर्व प्रधानमत्री स्री सिंजो अबे अब हमारे बीश्ट नहीं रहे है। आबाजी मेरे तर साथी थे ही वो भारत के भी उतने ही विश्वस्निय दोस्त थे। उनके कारकाल में भारत जपान में उनके जो राजलितिक समन थे हमारे वो को नहीं उंचाई तो मिली ही। हमने दोनों देशों की साजी विरासत चुड़े रिस्तों को भी खूब आगे बढ़ाया। आज भारत के विकास की जो गती हैं जापान के सहयोग से हमारे यहां जो कारिय हो रहे हैं इनके जर्ये सिंजो अबे जी भारत के जन्मन में सालों तक बसे रहेंगे। मैं एक बार फिर दुखी मन से मेरे दोस्त को सद्धान्जली देता ह। साथियों, आज का ये आयोजन मेरे और एक गनिष्ठ मित्र अरुन जेटली जी को समर्पीत है। बीचों दिनों को याद करते हैं तो उनकी बहुत सारी बाते हैं। उनसे जुड़े बहुत से बाक्य स्वाभाविक रुप से याद आते हैं। और यहां बहुत सारे उनके पुराने साथी में देख रहा हूं। उनकी ओरेटरी हम सब उसके कायल थे। और उनके वन लाइनर वो लंबे अर्चे तक हवा में गूनते रहते थे। उनका व्यक्तित्व विवित्वता से भारा था। उनका स्वभाव सर्वं मित्र वाला था। यहां जितने भी जोग डिखते हैं, हरी के अलगळग दुनिया है। लेकिन सब अरून के मित्र थे। यह अरून के सर्वमित्व की प्रिशेश्ता थी अरून के व्यक्तित्व की इस खुबी को सभी आज भी याद करते हैं और हर कोई अरून की कमी मैसूस करता है मैं अरून जेटली जी को अपनी वीनमर सद्धान्जली देता हूं साथियों अरून जी की स्पुरूति में इस लेक्चर का जो विश्य रखा गया है ग्रोथ तुरू इंक्लुजिविटी इंक्लुजिविटी थू ग्रोथ वो सरकार की डेवलोप्मेंट पॉलिशी का मूल मंत्र है मैं धर्मन जी का विश्य शुप से आभारी हूं कि उन्होंने हमारे निमंत्रन को स्विकार किया और मैंने कई बार उनको सुना भी है उनको मैं पढ़ता भी रहता हूं कि उनकी बातों में उनके अध्यान में वह सिर्फ भारत में ही बोलते हैं तब नहीं दुनिया के अन्य देशों में भी जब जाते हैं तो काफी रिसर्च करते हैं लोकल तच उनकी हर कि एकेनिमिक थिंकिंग में उनकी फिलोसाफी में बहुत सटिक तरीके से वो उसको नीट करते हैं आज भी हम सबने अनुभव किया बहुत इच्छे ढंक से उन्होंने वाइश्विक परिस्तिति से ले करके हमारे देश के बच्चों तक हमें ले आए उनका बहुत आभारी ह मुझामाला सथिवेश्य और गश्ण हो रही है ही कि इस विशे को लेकर के आज कि अरुन येतिली वीख्यानमारा क कर अबारा प्रयब हुआ है अगर मैं इसी को सरल भासा में कहूं और टॉ particularly Π cardiищ सीधी साधी भाषा में मैं कहूंगा सबका साथ सबका विकास लेकिन इसके साथ ही इस लेक्टर की थीम आज के पॉलिसी मेकर्स के सामने आ रही चुनोतियां और दुविदाओ को भी कैप्टर करती हैं मैं आप सभी से एक प्रस्न पुछना चाहता हूं क्या बिना इंक्लूजन के सही ग्रोथ संभव है अब अपने आपको पूछिए क्या बिना ग्रोथ के इंक्लूजन के बारे में सोचा भी जा सकता है क्या कि हेड़ अप्टे गवर्रमेंट के तौर पर मुझे 20 साल से भी अधिक समय से काम करने का अवसर मिला है और मेरे अनुभवों का सार यही है कि बिना इंक्लूजन के रियल ग्रोथ संभव ही नहीं है और बिना ग्रोथ के इंक्लूजन का लक्ष भी पूरा नहीं किया जा सकता है और इसलिए हमने ग्रोथ इंक्लूजिविटी का रास्ता प्राया सबके समावेश का प्रयास किया बीते आठ वर्षों में भारत ने इंक्लूजन के लिए जिस पीड के साथ काम किया है जिस केल पर काम किया है वैसा उधारन आपको पुरी दुनिया में कभी भी नहीं मिलेगा बीते आठ साल में भारत ने नव करोड से जादा महलाओं को मुक्त गैस करेक्शन दिया है नव करोड ये संख्या साथ आफरिका ऑस्तेलिया सिंगापूर नुजिलेंड इसकी सारी आबादी को भी जोड़ दें तो उससे भी जादा होती है याने आप स्केल देखिए बीते आठ साल में भारत ने दोस करोड से जादा टॉइलेस्ट बनाकर गरीबों को दिये धर्मन जी ने इसका बड़ा पैशन हो करके उलेक किया ये संख्या साउथ कोरिया की कुल आवादी के दोगुने से भी जादा है बीते आठ साल में भारत ने पैटालीस करोड से जादा जन्रदन बैंक एकाउंट खोले हैं ये संख्या भी जापान जर्मनी ब्रिटैन इटली मेक्सिको इनकी टोटल पॉपुलेशन से भी करीब करीब उसके बराबर है बीते आठ साल में भारत ने गरीबों को तीन करोर पके घर बना कर दिये हैं और मुझे आध है एक बार आपी के मंत्री परिश्र के साथ ही इश्वरन से मेरी भात हो रही थी सिंगापूर के मिनिस्टर जब मैं उनको इस केल बता था था हाउ सिंग्या तो इस्वरन ने मुझे कहां तो आपको तो हर महीं देख देया सिंग्यापूर बनारा पड़ेग मैं आपको ग्रोथ इंक्लूजिविटी इंक्लूजिविटी थ्रू ग्रोथ का एक और उदान देना चाहता हूं भारत में कुछ साल पहले हमने आईश्मान भारत योजना शुरू की थी जिसका उलेक थर बंजी ने किया और आने वाले प्रमुख सेक्टर में उन्होंने हेल सकते की चर्चा भी की है इस योजना की विजह से पचास करोड से ज्यादा गरीबों को अच्छे से अच्छे अस्पताल में हैं और हिंदुस्तान में कहीं भी पांच लाख रूपीय तक का मुप्ट इलाज मिलना सुनिस्षित हुआ है पचास करोड लोगों को पांच लाख रूपीय तक मुप्ट इलाज के बिते चार साल में है आयश्मान भारत की व्यज़स से कि देश के सारे तीन करोड से ज्यादा लोगों ने अपना मुप्त इलाज कराया है हम ने इस योजना में इंक्लूजन पर फोकस किया गरीब से गरीब जो है आखिर की पंक्ति में बैटा हुआ है उसको भी आरोग्य के समद में आवश्यक अच्छी सुविधा मिले है और समय के साथ हमने देखा है वो पहलू तो इंक्लूजन का है लेकिन समय नहीं बताया है कि इससे ग्रोथ का रास्ता भी बनता चला गया जो पहले एक्स्लूडेर थे वो विकास की मुख्यधारा से जुड़े तो देमान भी भड़ी और ग्रोथ के लिए अपर्चोनिट का भी विस्तार हुआ जब भारत की एक तिहाई आबादी जो पहले बहतर हेल्ट केर की सुविधाओं से दूर थी उसे इलाज की सुविधा मिली तो इसका सीधा प्रभाव यह हुआ कि हेल्ट केर कैपिसिटी को उसी हिसाब से खुद को मजबूत करना पड़ा कि मैं आपको बताता हूं कि आईश्मान भारत योजना ने कैसे पूरे हिल्ट केर सेक्टर को ट्रांस्फार्म कर दिया है कि 2014 से पहले हमारे देश का आउसत्था एवरेश दस साल में करीब 50 मेडिकल कॉलेज बना करते थे दस साल में 50 मेडिकल कॉलेज इतने बड़े देश में जबकि भारत में पिछले साथाट साल में पहले के मुकाबले चार गुना से जादा यानि करीब करीब 209 नए मेडिकल कॉलेज बनाए गए हैं अब आप कल्पना कर सकते हैं कि कहां 50 और कहां 209 और आने वाले अभी 10 साल के जब हिसाब लगाऊंगा तो यह मामला वह आगे बढ़ने वाला है वो 400 तक पहुंचने वाला है बीते साथनार साल में भारत में अंडर ग्रेजुएट मेरिकल सिस्ट में 75 परसंट की बढ़ोत्री हुई हैं भारत में अब एन्यूल टोटल मेडिकल सिस्ट की संग्या बढ़कर लगबग दो गुना हो चुकी हैं यानि अब देश को कहीं ज्यादा डॉक्टर मिल रहे हैं देश में तेजी से आधुनिक मेडिकल इंफ्रासक्ते निर्मान हो रहा है इंक्लूजिव ने इसके लिए लाई गई एक वोजना का जमीन पर ग्रोथ की दुरुष्टी से भी इतना बड़ा प्रभाव हम बिलकुल देख सकते हैं हम उसको आख सकते हैं और मैं तो आपको ऐसी दर्जनों यह जिना गिना सकता हूं भारत के डिजिटल इंडिया भ्या ने किया लगव पांच अलाग कॉमन सर्विस सेंटर्स ने गाउं में रहने वाले गरीब तक भी इंटर्रेट की ताकत को पहुंचाया है भारत के भीम यूपियाई ने करोड़ों गरीबों को डिजिटल प्रेमेंट की सुविधा से जोड़ा है भारत की स्वनिधी योजना ने है रहरी पत्रिबाले साथियों को बैंकिंग व्यवस्ता से जूड़ने का अउसर दिया है जो हमारी ही नगरपाली का मैं महन नगरपाली का में जो है जिनके साथ हमारा रोज का नाता होता है बेंक मैनेजर होगा उसके घर में रोज रेड़ी पट्रि काम किया है दुनिया उसंपर काफी कुछ रहे हैं भारत का इक initiative है ऐस्परेश्ट्र डिस्टिक प्रोग्रेम कि देश के सो से ज्यादा जीलों में रहने वाले कि करोरों साथ्यों को अप्लिप कर रहा है और यह एस्परेश्ट्रिक की कल्पना यह है कि हिंदुस्तान के और जीलों की तुलना में जो पीछे रहे गए है उनकी आकांच्छाओं को हम एड्रेस करें उनको उस राज्य की टॉप को पोजिशन की बराबरी तक ले आएं और फिर देरे देर उसको नेश्टनल टॉप की बराबरी तक ले आएं साथ यह इसका इतना बड़ा पॉजिटिव इंपक्ट हुआ है और एक प्रकारते इन सो डिस्टुट का इंक्लूजन हो रहा है डेवलोप्मेंट की दुनिया में भारत की राष्ट्रिय शिक्षानिती और एक बहुत बढ़ा परेडाइम सिफ्ट है और शिक्षा पर भी धर्म जोड दे रही है जो अंग्रेजी नहीं जानता है जो एक्स्लूडेड है उसे अब मात्रु भाषा में पढ़कर आगे बढ़ने का मौका मिलेगा भारत की उडान योजना इसने देश के हमने कई हवाई पट्टियों को जिवंद कर दिया नए एरपोर्ट बनाए दूर दू टीर 2 टीर 3 सिटी में भी हम चले गए आप उडान योजना लाए एक फिक्स एमाउंट में हवाई जहाज में सफर की एक रचना की भारत की उडान योजना ने देश के अलग-अलग कौनों को हवाई मार्ट से जोड़ा है गरीब को भी हवाई जहाज में उड़ने का होसला दिया है और मैं कहता था हवाई चपल पहनने वाला भी अब हवाई जहाज में बैठेगा Er इने इंक्रूजियन भी हो रहा है उसी का पनाम है आज भारत के में का ग्रोथ इतना हो रहा है एह 것은 1000 से जादा नए एर का फटा ऊर्डर को विक होए है भारत के लिए इस देश también एक हजार से जादा में एरकाप खरीदा क्योंकि पैसेंजर वाला इंक्लूजन का जो हमारा अप्रोच रहा उसी का प्रणार है अभी धन्मन जी नहीं जिसकी बात की जो मैं गुज्रात में जिसको मैंने बहुत मुखर्ता से काम किया था जल जीवन मिशन देश के हर घर को पाइप वाटर सप्लाई से जोड रहा है नल से जल और उस सिर्फ पानी मिलता है नहीं वह उसका समय बचाता है कठिनाईया बचाता है हेल्दी कंडिशन के लिए वाटर के बहुत बड़ी बुमिका रहती है उन्सारे दुरुष्टी से यह मिशन बहुत बड़ा सामाजी जीवन और जीवन बच्चों के नुट्रेशन का विशे क्या है उसका समन पानी से भी है शुद्ध पानी पीने का शुद्ध पानी यह भी नुट्रेशन के लिए बच्चों के लिए बहुत महतोपुन विशे ह और हमारा नल से जल अभियान उस इश्यू को भी एड्रेस करने वाल का एक बड़ा महा अभियान का हिस्सा है सिर्फ तीन साल में ही इस मिशन ने छे करोर से ज्यादा घरों को पानी के कनेक्शन से जोड़ा है भारत में मोटे तौर पर लगाया हिसाब तो 25-27 करोर घर है यह इंक्लूजिवनेस आज देश के सामान्य मानवी का जीवन आशान कर रही है उससे आगे बढ़ने का होसला दे रही है और किसी भी देश के विकास में इसका कितना महत्वा है यह आप अर्थ जगत के लोग यहां बैठे हैं वो भली भातिस मात को जानते हैं मैं आपको एक और दांग देना चाहता हूं आप भी जानते हैं और यह तो मैंने देखा है कि यूएन में भी इसकी चर्चा होती है सब्सक्राइब है और वो कह रहा है दुनिया के मैं दसकुन से अनेक देशों में प्रॉपर्टी राइट्स यह बहुत बड़ा इश्यू बना हुआ है और प्रॉपर्टी राइट्स की बात करते हैं तब समाज के जो आखरी लोग होते हैं वो सबसी जगना बंद्रबल होते हैं उनके पास कोई दसक्राइब नहीं होता है सबसे ज्यादा मुसीबत उनको जनली पड़ते हैं लेकिन आपको जानकर के खुशी होगी कि भारत ने इस दिशा में दिश तेजी से काम किया है वो अभूत पुर्वा है और मैं मानता हूं दुनिया के अकेडेमिक्शन दुन सब्सक्राइब गरोंग और इमारतों की मैपिंग का काम बड़े प्रहमाने पर चल रहा है अभी तक भारत के डेड़ लाख गावों में यह काम हम ड्रोन की मदद से करते हैं ड्रोन से सर्वे होता है और टेक्नोलोजी का भर पुरूपयोग होता है और पूरा गाव वहां मो 30,000 स्क्वार किलोमेटर आप कल्पना करिए ड्रोन के मात्यम से 37,000 स्क्वार किलोमेटर जमीन की मैपिंग का काम हो चुका है मतलब उन गरों से जुड़ी हुई जमीन वाला और 80,000,000 से जादा लोगों के लिए प्रपर्टी कार्ड बनाए जा चुके हैं और यह भी जो माल किसे हमति से होता है उसके साथ वीचार मिमर्स होता है उसके अड२ोश-पडोस नोगों के चारि मस होता है एक लंबी प्रक्रिया है और इसका मतल histor हे एख एक जो को रेंक्छ लोन मिलना आसान हुआ है उनकी जबिन अप कानूनी विवादोंसे भी बते रही है साथियों आज का भारत reforms by compulsion के बजाए reforms by conviction से आने वाले 25 साल का रोल में पैयर कर रहा है देश्ट आजाजी के 100 साल बनाएगे तब देश कहां होगा इस लक्ष को लेकर के हम आज रोल में बनाब करका आगे बढ़ रहे हैं दसको पहले देश्ट ने ये देखा था कि जब कोई reform मजबूरी में होता है तो इनके उसके institutionalize होने की उमीद कम रहती है जैसे ही मजबूरी कम हो खत्म होती है वैसे ही reform भी बुला दिया जाता है reform जितने जरूरी होते हैं उतनाही जरूरी वो environment होता है motivation होता है पहले भारत में बड़े reform तब हुए जब पहले की सरकारों के पास कोई रास्ता ही नहीं बचा था हम reforms को necessary evil के रुप में नहीं बलकि एक win-win choice के रुप मानते हैं जिसमें रास्त हित भी है जन हित भी है इसने बिते आठ सालों में हमने जो भी reforms किये उन्होंने नए reforms के लिए रास्ते तयार किये हैं और उन जी आज यहां भी यहां भी होगे वो संतुष्ठ होगे कि वो जिस mission में भागिदार रहे उसका लाप आज देश को मिल रहा है जी एस्टी हो या आई बीसी इनको लेकर सालों तक चर्चा हुई आज इनकी सफलता हमारे सामने है Companies Act को decriminalize करना हो Corporate Taxis को competitive बनाना हो Space, coal mining और atomic sectors में को खोलना हो ऐसे अनीज reform आज 21 सदी के भारत की सच्चाई है साथियों हमारी policy making Pulse of the people पर आधारी था है हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सुनते हैं उनकी आवशक्ता उनकी आकाक्षाओं को समझते हैं इसलिए हमने policy को Populist impulses के दबाव में नहीं आने दिया People's Pulse के अनुसार Fastly लेना और Populism के सामने हर्थयाद डाल देने में क्या फर्क होता है ये COVID काल में हिंदुस्तान ने देखा है और देखा है ने दुनिया को दिखाया है बड़े बड़े अर्थसात्री क्या कह रहे थे पैंडेमिक के समझे जब पैंडेमिक आई तो पूरी दुनिया में बड़े बेल आउट पैकेज के लिए डिमांड डिवन रिकवरी के लिए पॉपलिस इंपल्स था हम पर भी दबाव था और हमारी आलोचना होती थी ये कुछ कर नहीं रहें कुछ दे नहीं रहें पता नहीं क्या कुछ हमारे लिए कहा गया ये भी कहा गया कि लोग चाहते हैं एक्षपर ये चाहते हैं बड़े-बड़े विद्वान ये चाहते हैं लेकिन भारत दबाव में नहीं आया उसने अलग अप्रोच अप्राई और बहुत समझदारी के साथ शांत मन से अप्राई हमने पीपल फर्स अप्रोच के साथ गरीब को सुरुक्षा दी महलाओं, किसानों, MSMS पर ध्यान दिया हमने दुनिया से अलग इसलिए कर पाए क्योंकि हमें पीपल फर्स यानि जनता क्या चाहती है उसकी क्या चिंता है इसका एसाथ है इसलिए भारत की रिकवरी और बाकि दुनिया की रिकवरी में जो फर्क है वो हम साथ देख सकते हैं साथियो मैं अकसर मैक्सिमम गवर्मेंट मिनिमम गवर्मेंट और मैक्सिमम गवर्नस का आगरे करता रहा हूँ हमारी सरकार ने ऐसे डेड़ हजार कानूनों को खत्म कर दिया है नावश्यक रूप में दखलते रहे ते डेड़ हजार कानूं और मुझे आध है दो हजार तेरा में जब भारती जनता पार्टी ने मुझे पी-म केंडिडिट बनाया था दोजार में चवदा में चुना होना था तो यहीं दिल्ली में ही व्यापार जगत के लोगों ने मुझे कारकम के लिए बुलाया था और वो बड़ी थोड़ा गरम मिजाच का बातावन था क्या करोगे डिक ना करोगे फलाना करोगे सब पूठ रहे यह कानून बनाओगे नही बड़ा दबाव था केंडिडेट चुनाओ के दिनों में पी तो जरा है मैंने कहा देखिए आप कानून बनाना चाहते हैं लेकि मैं आपको एक बाइदा करता हूं मैं हर दिने कानून खतम करूँगा नए बनाने की गरंटी नहीं देता हूं खतम करूगा और पहले पांच स सथाल में यहां धेड़ हजार कानून खतम करने का काम पूरा कर दिया सात्यों जो कानून जंता सामानेक पर बोज़ मनते हैं साथ्यों आपको जान करके खुशि होगी हमारी सरकार ने 30,000 से जञदा यह आम चोग जाएंगे 40,000 से जञदा ऐसे क्मप्लाइंसीत को भी कम कर है जो इस अब बिजनेस में और इस अब लीविंग में बाधा बने हुए थे तीस हजार कंप्लाइंसिस खतम कर देना यानि जनता जनारदन पर कितना अभुद्पुर्व विस्वास का यूग आया है उसका नतीजा होता है कि हम कंप्लाइंसिस के बोच से जनता को मुक्त कर र का सरकार का प्रभाव कम से कम हो लेकिन जिसको सरकार की जरूरत है उसको सरकार का अभाव नहों यह दोनों विश्व को लेकर करके चलने का हमने प्रयास किया है आज मुझे आपको बताते हुए संतोस है कि मिनिमम गवर्मेंट की एप्रोच मैक्सिमम आउपूट्स और मैक् के नतीजे आपके सामने हैं को मिट्र वेक्षिन कहीं उदान ले हमारे देश के प्राइबेट प्लेर्स ने बहुत ही अच्छा काम किया है लिकिन उनके पीशे पार्ट्नर इन प्रोग्रेस है पार्ट्नर इन प्रोग्रेस के रुप में सरकार पूरी ताकत के साथ खड़ी रह स्पीडी ट्राइल तक फंडिंग से लेकर रेपिड रोल आउट तक जो कंपनिया वैक्चिन का निर्मान कर रही थी उन्हें सरकार का भरपुर सयोग मिला एक और उदारण हमारे स्पेस एकोसिस्टिम का है आज भारत पूरी दुनिया में सबसे विश्वफनिया और अत्याध भुनिक स्पेस सर्विस प्रोवाइडर में से एक है इस ख्षेत्र में भी हमारा प्राइवेट सेक्टर एकोसिस्टिम बहुती बहतनीन काम कर रहा है लेकिन उनके पीछे भी पांटनर इन प्रोग्रेस के रूप में सरकार की पूरी शक्ति हैं जो उन्हें हर सुमीदा और जानकार उपलब्द करने में मदब कर रही है जब हम भारत के डिजिटल पेइमेंट इकोसिस्टिम का उधान लेते हैं तो हमारे यहां फिंटेक के साथ ही डिजिटल पेइमेंट से जुड़े कई प्लेयर्स हैं लेकिन यहां भी देखें तो इनके पीछे जैम ट्रीनिटी रूपे यूपी आई और सपोर्टिव पॉलिसी का मजबूत आधार है यहां मैंने केवल कुछ उदहान आपके सामने रखे हैं लेकिन मैं इन्हें दुनिया के लिए एक रिसर्च का वीशे मानता हूं एकडेमिक वर्ड को गहराय में जाने के लिए निमत्रित देता हूं द हम किस प्रकार से आगे बढ़ रहें हैं एक प्रकार से देखे तो अब सिध प्राइवेट Sector या सरकाली वर्चस्वावाले एकस्ट्रीम मोडेल की बाते पुरानी हो चुकी हैं अब समय है कि सरकार की प्राइवेट सेटर को पार्टनर इन प्रोग्र्ister मानकर उन्हें पूत्साहित करें और हम इसी दिशा में आगे बढ़ रहे हैं साथियों सबको साथ लेकर चलने देश के पब्लीक और प्राइवेट दोनों सेक्टर्स पर वरोसा करने की यही स्पिरीट है जिसके कारण आज भारत में ग्रोथ के लिए अद्भूत उत्सा दिख रहा है आज हमारा एक्सपोर्ट नए रिकॉर्ड बणा रहा है सर्विस सेटर में तेजी से गृट की तरफ आगे बढ़ रहा है प्लाइस प्ला इसकीम का सर्व तो मैनिफेक्टरिंग सेक्टर पर दिखे लेगा है मोबाल फोन सहीद पूरे इलेक्टरिक कालखन में तोई को लेकर के मैंने समिट की थी खिलों ने तो कई लोगों को लगा हो गया यह प्रियम को कभी जाड़ू की बात करता है स्वच्ता की बात कर रहा है कि अब तक हम उन बड़ी-बड़ी बातों में फसे रहे हैं तो मेरी बाते उनके गले बैठती नहीं थी सिर्फ खिलोनों की उपर मैंने ध्यान दिया खिलोने बनाने वालों पर ध्यान के इंजित किया टेक्नोलोजी पर ध्यान दिया इनोवेशन पर ध्यान दिया फाइनांसियल सक्टर के इतरब ध्यान दिया अभी तो दो साल पूरे नहीं हुए है मेरे देश वासी गर्व करेंग कि टॉइज का इंपोर्ट इतने कम समय में इतना घड़ गया वरना हमारी हार घर में खिलोना विदेशी हुआ करता था जी वह इतना इंपोर्ट कम हुआ है इतना ही नहीं भारत के खिलोने भारत के टॉइ पहले जितना इंपोर्ट होता था उससे जादा आज एक्षपोर्ट ह जैसे आपने का टूरिजम सब्सक्राइब में सहमत हूं आपसे भारत के टूरिजम की संभावना इतनी अपवार है लेकिन हम एक ही जगा पर अटक गए थे कि हिंदुस्तान के पूर्न रुप्व विश्व के सामने ले जाने का हमने हमारे हम पता नहीं हमारी मांसिक्ता ही वो खोड़ चुके थी और बिदेश की महमान जो भी आते हैं तो हिंदुस्तान के किसी सद्थान पर ले जाने का आगर रखता हूं क्या मेरे टूरिजम के इस तो पचात्तर आइकोनिक सांपर किया ताकि लोगों को पता चले के तुरिजम के ऐसे हैसे डेस्टिनिशन है हमारे यहां तुरिजम के संभावना आपने सही फरमाया पुरे विश्व के लिए एक बहुत बड़ा आकर्शन का केंदर बन सकता है भारत साथ हमारे डिजिटल एक इसकोना भी तेजी सा आगे बढ़ रही है फिजिकल और डिजिटल इंफ्रासेक्टर पर रिकॉर्ड निवेश हो रहा है यानि हमारे ग्रोथ इंजिन से जुड़ा हर सेक्टर आज पूरी शम्ता से चल रहा है साथियों आजादी के अमरुकाल भारत के लिए अंगिनप मारा इरादा अटल है मुझे विश्वास है हम अपने संकल्पों को सिद्ध करेंगे 21 सदी में उस मुझाई को प्राप्त करेंगे जिसका भारत हकदार है और जैसा तर्मन जी कुछ चलेंजिज के लिए बता रहे हैं मैं मानता हूं चुनोतियां है लेकिन गर चुनोतियां ह तो 130 करोड सॉल्यूशन भी है यह मेरा विश्वास है और उन विश्वास को लेकर के चुनोतियों को ही चुनोति देकर के आगे बढ़ने का संकल्प लेकर के चल रहे हैं और इसलिए हमें इंक्लीजन का रास्ता लिया है और उसी रास्ते से ग्रोप को भी पाने का इरादा एक बार फिर अरूर जी को याद करते हुए मैं अपनी बार्णी को विराम देता हूं धर्मन जी का विशेश रुपते धन्यवाद करता हूं आप सब का भी रुदे से बहुत पहुत आभार वेक्ता करता हूं धन्यवाद